जय हिंद दोस्तों, यदि आप BA, BCom, BSc, BBA first semester के स्टूडेंट हैं और आपके दोस्तों Co-curricular course के अंदर आपका एग्जाम होता है खाद्य पोषण एवं स्वच्छता, Food Nutrition and Hygiene का, तो यह प्रश्न पत्र आपके लिए रामबाण होगा दोस्तों, क्योंकि ये इस प्रश्न पत्र में दोस्तों आपके कई सारे प्रश्न पत्र को मिला करके इसमें प्रश्न बताया गया है, ठीक है, जो हर साल एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट को ध्यान में रखते हुए हंड्रेड प्रश्न मैं यहाँ पे कराने वाला हूँ, ठीक है। बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा, सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं और ये आपकी जिम्मेदारी है दोस्तों, इस क्लास को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा है दोस्तों, हमारे शरीर को पोषित करता है, हमारे शरीर को भोजन पोषित करता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा। दूसरा प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है, देखिए बहुत ही ध्यानपूर्वक देखिएगा, यहाँ अपोषण पूछा है, ठीक है, पोषण नहीं अपोषण। अपोषण की कितनी स्थितियाँ होती हैं, तो अपोषण की दो स्थितियाँ होती हैं, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर तीन देखेंगे आपका क्या पूछा है, पचास रासायनिक पदार्थ शरीर की आवश्यकताओं के दृष्टिकोण से कितने समूह में बांट दिए गए हैं, तो छह समूह में बांट दिए गए हैं दोस्तों, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर चार क्या है, मानव जीवन की प्राथमिक आवश्यकता है। मानव जीवन की प्राथमिक आवश्यकता क्या होती है दोस्तों, भोजन होती है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर पाँच देखेंगे आपका क्या पूछा है, पोषण की कितनी अवस्थाएं होती हैं, पोषण की दोस्तों चार अवस्थाएं होती हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ठीक है। देखिए ये सभी एग्जाम में पूछ चुका है, ठीक है, किसी ना किसी एग्जाम में आपका पूछ चुका है, तो बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा सभी प्रश्नों को, और ये आपकी जिम्मेदारी है दोस्तों, इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ, जितने भी आपके दोस्त हैं कम से कम एक लोग को जरूर शेयर करिएगा व्हाट्सएप पर। इसमें प्रश्न नंबर छः आपका क्या पूछा है दोस्तों, निम्न में से अपर्याप्त पोषण की कितनी स्थितियां होती हैं, बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा, यहाँ अपर्याप्त पूछा है, पर्याप्त नहीं, ठीक है। अपर्याप्त पोषण की कितनी स्थितियां होती हैं, दो स्थितियां होती हैं भैया, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सात देखेंगे क्या पूछा है, जब पोषण शरीर की आवश्यकताओं के अनुसार गुण एवं मात्रा में अपूर्ण होता है तो वह स्थिति क्या कहलाती है, तो वह स्थिति कुपोषण कहलाती है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। प्रश्न नंबर आठ आपका पूछा है दोस्तों, भोजन के शारीरिक कार्यों को कितने भागों में विभक्त किया गया है, तीन भागों में विभक्त किया गया है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर नौ क्या पूछा है, मरास्मस रोग होता है, मरास्मक रोग प्रोटीन की कमी के कारण होता है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका।
चलिए प्रश्न नंबर दस आपका क्या पूछा है दोस्तों, त्वचा झुर्री झुर्रियाँ युक्त एवं उसका रंग पीला होना लक्षण प्रदर्शित करता है, तो यह कुपोषण का प्रदर्शित करता है लक्षण, ठीक है। देखिए जो त्वचा के ऊपर दोस्तों झुर्रियाँ बन जाती हैं, ठीक है, और त्वचा का रंग पीला हो जाता है तो समझ जाइएगा कुपोषण हो गया है, ठीक है, कुपोषण हो गया है। इस पॉइंट को याद रखेंगे, दसवें का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह क्या आपका पूछा है, भारत में पोषण तत्व की कमी से सर्वाधिक रूप में पाई जाने वाली बीमारी है, तो ऊर्जा प्रोटीन कुपोषण, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा आपका ग्यारह का। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है, ऐसा आहार जिसमें भोजन के सभी आवश्यक घटक सही अनुपात में शामिल होते हैं उसे कहा जाता है, तो उसे दोस्तों संतुलित आहार कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर तेरह आपका देखेंगे, इसमें क्या पूछा है, कुपोषण तथा डैश में एक गहरा संबंध है। कुपोषण और किसमें गहरा संबंध होता है, तो कुपोषण और चिंता में, ठीक है, गहरा संबंध होता है। तेरह का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर चौदह देखेंगे आपका क्या पूछा है, प्रश्न नंबर चौदह पूछा है दोस्तों, प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग है। प्रोटीन की कमी से दोस्तों चर्म रोग होता है, ठीक है, चमड़े का रोग हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर पंद्रह क्या पूछा है, प्रोटीन प्राप्ति के साधन हैं सोयाबीन, मूंगफली और सेम, ये तीनों से प्रोटीन प्राप्त होता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका, उपरोक्त सभी। प्रश्न नंबर सोलह आपका पूछा है दोस्तों, प्रोटीन नाम सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक द्वारा प्रस्तावित किया गया, तो मुल्डर के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है, प्रश्न नंबर सत्रह पूछा है, प्रोटीन में लगभग कितने प्रकार के अमीनो एसिड पाए जाते हैं, तो लगभग बीस अमीनो एसिड पाए जाते हैं दोस्तों, ठीक है, आपके ऑप्शन में दिया नहीं है दोस्तों, याद रखिएगा कभी-कभी एग्जामिनर के वजह से भी प्रश्न गलत हो जाता है, ठीक है, आप याद रखिएगा बीस अमीनो एसिड होते हैं, आपके एग्जाम में पूछेगा तो इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर अट्ठारह देखेंगे क्या है, निम्न में से प्रोटीन प्राप्ति का उत्तम साधन है, मांस, मछली, अंडा, तो ये उपरोक्त सभी हो जाएंगे, ठीक है, सभी में प्रोटीन प्राप्ति होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या पूछा है, प्रश्न नंबर उन्नीस आपका पूछा है, वसा के उपयोग के लिए बहुत ज़रूरी है, तो वसा के उपयोग के लिए सबसे ज़्यादा जल जरूरी होता है दोस्तों, ठीक है, उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर बीस देखेंगे क्या पूछा है, एक जटिल कार्बोज है, तो दोस्तों सेल्यूलोज क्या होता है, सेल्यूलोज एक जटिल कार्ब कार्बोज होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे आपको क्या पूछा है, इक्कीस नंबर, देखिए प्रश्न नंबर इक्कीस पूछा है, कार्बोहाइड्रेट के कुल कितने प्रकार हैं, तो कार्बोहाइड्रेट के दोस्तों कुल दो प्रकार होते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर बाईस आपका पूछा है, पैक्टिन पाया जाता है दूध में, घी में, चावल, दाल में या फिर पके हुए फलों में। तो दोस्तों जो पैक्टिन होता है यह पके हुए फलों में पाया जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर तेईस देखेंगे क्या पूछा है, ग्लूकोज है, ग्लूकोज एक मोनोसैकेराइड होता है दोस्तों, ठीक है, तेईस का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर चौबीस पूछा है, डायबिटीज रोग होता है, तो डायबिटीज रोग दोस्तों इंसुलिन की कमी के कारण होता है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर पच्चीस क्या पूछा है, दालों में कितने प्रतिशत स्टार्च पाया जाता है, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो चालीस परसेंट स्टार्च पाया जाता है दालों में, ठीक है, पच्चीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। प्रश्न नंबर छब्बीस आपका पूछा है, सुक्रोज पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, तो सुक्रोज दोस्तों गन्ना में, ठीक है, शुगर केन में सबसे ज़्यादा सुक्रोज पाया जाता है, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका छब्बीस का। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर सत्ताईस आपका पूछा है दोस्तों, एक नवजात द्वारा आसानी से पचने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट है, तो नवजात द्वारा एक पचने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज होता है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर छब्बीस आपका पूछा है दोस्तों, वसा की मात्रा अधिक होती है, वसा की मात्रा सबसे अधिक दोस्तों मक्खन में होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका, क्योंकि देखिए सोयाबीन में प्रोटीन होता है, ठीक है, पनीर में क्या होता है, पनीर में भी वसा और प्रोटीन दोनों होते हैं, हालांकि आपका सबसे बेस्ट आंसर पूछा है सबसे अधिक मात्रा में वसा तो मक्खन में होता है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर उनतीस क्या पूछा है, एक ग्राम वसा से कैलोरी ऊर्जा मिलती है, यानी एक ग्राम वसा से दोस्तों कितनी कैलोरी ऊर्जा मिलती है, तो नौ कैलोरी ऊर्जा मिलती है, ठीक है, एक ग्राम वसा से। प्रश्न नंबर तीस आपका पूछा है दोस्तों, एक वयस्क को वसा की आवश्यकता होती है, एक वयस्क मनुष्य को दोस्तों वसा की कितने ग्राम की आवश्यकता होती है, तो बीस ग्राम की आवश्यकता होती है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर इकतीस देखेंगे क्या पूछा है, वसा की कमी से कौन सा रोग होता है, वसा की कमी से फाइनोडर्मा होता है, ठीक है, phrynoderma, option number D correct है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या पूछा है, प्रश्न नंबर बत्तीस पूछा है दोस्तों, मूंगफली में लगभग कितने प्रतिशत वसा होती है, मूंगफली में लगभग पचास प्रतिशत वसा होती है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका बत्तीस का। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर तैंतीस आपका पूछा है दोस्तों, कार्बनिक यौगिक है, कार्बोहाइड्रेट क्या है भैया? एक कार्बनिक यौगिक है, ठीक है। तैंतीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर चौंतीस देखेंगे क्या पूछा है, ज़्यादा मोटे व्यक्ति का होता है, ज़्यादा ज़्यादा जो मोटे हो जाते हैं दोस्तों उनको क्या होता है? मधुमेह, ठीक है, जिसे डायबिटीज बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका चौंतीस का। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर पैंतीस क्या पूछा है दोस्तों। प्रश्न नंबर पैंतीस पूछा है आपका, ऊर्जा प्राप्त करने का प्रमुख साधन है, वसा है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है। प्रश्न नंबर छत्तीस पूछा है, वसा में घुलनशील है, ईथर, पानी, कार्बन टेट्राक्लोराइड या फिर क्लोराइड। तो जो वसा में घुलनशील है भैया यहाँ पे वो ईथर है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर सैंतीस देखते हैं क्या पूछा है आपका, नायसिन की प्राप्ति का मुख्य साधन है, तो सूखा पनीर होता है दोस्तों, ठीक है। नायसिन की प्राप्ति का मुख्य साधन सूखा पनीर होता है, सैंतीस का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर अड़तीस इसमें क्या पूछा है, विटामिन के की प्राप्ति का मुख्य स्रोत है। विटामिन के की प्राप्ति का मुख्य स्रोत होता है पालक, मटर और पत्ता गोभी, ये तीनों हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है, प्रश्न नंबर उनतालीस पूछा है दोस्तों, विटामिन बी वन की कमी से होने वाला मनुष्य में रोग है, तो बेरी बेरी हो जाता है विटामिन बी वन की कमी से। देखिए चाहे बी का है चाहे बी वन का है, दोनों एक ही होता है, ठीक है। पूछता है कभी कभी कि विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है, तो थायमिन होता है। कभी कभी ऐसे पूछता है प्रश्न को कि विटामिन बी का रासायनिक क्या, क्या नाम है, तो वो भी थायमिन ही होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चालीस क्या पूछा है, शरीर की उचित वृद्धि हेतु अत्यंत महत्वपूर्ण विटामिन है, तो सबसे महत्वपूर्ण विटामिन ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों, विटामिन ए शरीर की वृद्धि के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर इकतालीस है दोस्तों, विटामिन के की खोज कब की गई, तो विटामिन के की खोज उन्नीस सौ बारह में की गई थी। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर बयालीस पूछा है आपका, विटामिन हमारे शरीर को कैसा बनाते हैं, तो विटामिन हमारे शरीर को भैया स्वस्थ बनाते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर तिरालीस क्या पूछा है, विटामिन ए सबसे अधिक किसमें पाया जाता है, तो गाजर में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका तिरालीस का। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, प्रश्न नंबर चौवालीस आपका पूछा है, सूर्य की किरणों से प्राप्त होता है, तो विटामिन डी प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका चौवालीस का।
प्रश्न नंबर 45 आपका पूछा है दोस्तों, सर्वाधिक विटामिन सी किसमें पाया जाता है? तो हालांकि नींबू में भी पाया जाता है, आम में भी, पपीता में भी थोड़ा थोड़ा, ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा, सबसे सर्वाधिक, सबसे सर्वाधिक विटामिन सी आंवले में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 46 क्या पूछा है, विटामिन बी टू को कहते हैं। विटामिन बी टू को भैया राइबोफ्लेविन कहते हैं, ठीक है। इसके पहले भी मैंने दोस्तों और क्लास कराए हैं, तो उसका मैं Playlist का लिंक दिया हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, वहाँ जा कर के आप क्लास कर सकते हैं। कई सारे क्लास को मैंने कराया है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कराया, ठीक है, मॉडल पेपर भी कराया मैंने। सैंतालीस नंबर प्रश्न है आपका, त्वचा से प्रतिदिन निष्कासित जल की मात्रा है, तो तीन सौ एम एल होता है, ठीक है। त्वचा से प्रतिदिन निष्कासित जल की मात्रा तीन सौ एम एल होता है। सैंतालीस का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए अड़तालीस नंबर प्रश्न है, जल शरीर के तापक्रम को नियंत्रित करता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या पूछा है, प्रश्न नंबर उनचास पूछा है, शरीर में कितनी जल कम हो जाने से मृत्यु हो सकती है? तो शरीर में दोस्तों यदि 20% से कम जल हो जाएगा तो मृत्यु होना निश्चित है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर पचास क्या है, हमारे शरीर में जल का प्रतिशत है, तो हमारे शरीर में दोस्तों कितने प्रतिशत जल पाया जाता है? तो 60 से 70 प्रतिशत, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर इक्यावन क्या है, मनुष्य को प्रतिदिन कितना पानी पीना चाहिए? तो तीन लीटर पीना चाहिए भैया, ठीक है। इक्यावन का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर बावन क्या पूछा है, जल का कार्य है, जल का हमारे शरीर में क्या कार्य करता है भैया? तापमान को नियंत्रण करता है, ठीक है। हमारे शरीर के ताप को नियंत्रण जल करता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर तिरपन क्या पूछा है, शरीर में अधिकतर जल का निष्कासन किसके माध्यम से होता है? तो गुर्दे और त्वचा के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे 54 नंबर प्रश्न क्या है, शरीर में निर्जलीकरण की स्थिति कब आती है? तो भैया हमारे शरीर में निर्जलीकरण की स्थिति कब आती है? तो जब जल की कमी हो जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे पचपन नंबर प्रश्न क्या है, प्रश्न नंबर पचपन आपका पूछा है भैया, शरीर में उपस्थित जल की कितने प्रतिशत तरल पदार्थों के रूप में कोशिकाओं में रहता है? तो यह सत्तर प्रतिशत रहता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका।
चलिए प्रश्न नंबर छप्पन देखेंगे क्या है, लोहे की कमी से होने वाला रोग है, यानी आयरन की कमी से हमारे शरीर में दोस्तों क्या होता है, एनीमिया होता है, ठीक है। छप्पन का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे संतावन नंबर प्रश्न क्या है, बच्चों में हीमोग्लोबिन का स्तर होता है, तो बच्चों में हीमोग्लोबिन का जो स्तर होता है बारह से चौदह ग्राम होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर अंठावन क्या है, कैल्शियम का प्रमुख स्रोत, यानी कैल्शियम का प्रमुख स्रोत इन चारों में से कौन है भैया, तो दूध होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, उनसठ नंबर, सोडियम प्राप्ति का अच्छा स्रोत है, सोडियम प्राप्ति का अच्छा स्रोत होता है नमक। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर साठ आपका पूछा है, घेंघा रोग किस तत्व के अभाव में होता है, ठीक है। घेंघा रोग के जो होता है दोस्तों किस तत्व के अभाव में होता है, तो आप सभी लोग जानते हो दोस्तों आयोडीन की कमी से घेंघा रोग हो जाता है, ठीक है। साठ का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर इकसठ क्या है, एनीमिया के कितने प्रकार देखने को मिलते हैं, तो एनीमिया के दोस्तों दो प्रकार देखने को मिलते हैं, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर बासठ इसमें क्या पूछा है, खनिज तत्व नहीं है, तो खनिज तत्व दोस्तों कैलोरी क्या है, खनिज तत्व नहीं है। कैल्शियम, आयरन और आयोडीन क्या है, खनिज तत्व है। कैलोरी हमारा खनिज तत्व नहीं है, यह हमें भोजन से प्राप्त होता है, भोजन के किसी भी माध्यम से, ठीक है। चलिए तिरसठ नंबर प्रश्न क्या है, आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, यानी दोस्तों लोहा प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है, नींबू, संतरा, आंवले में विटामिन सी पाया जाता है। यकृत में दोस्तों क्या होता है, आयरन प्रचुर मात्रा में समाहित होता है, ठीक है। तिरसठ का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर चौंसठ है, दांतों के निर्माण में सर्वाधिक सहायता है, तो कैल्शियम सबसे ज़्यादा सहायता करता है दांतों के निर्माण में, ठीक है। चौंसठ का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर पैंसठ है, रक्त के जमने में कौन सा खनिज तत्व सहायक करता है, ठीक है। यानी जो रक्त का जमने में सहायता करता है दोस्तों चोट लगने के बाद, वो कौन सा विटामिन सहायता करता है बताइए। तो दोस्तों वह विटामिन होता है आपका कैल्शियम, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आपका पैंसठ का। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर आपका सिक्सटी सिक्स है, शरीर को ऊर्जा देने वाला भोज्य पदार्थ है, शरीर को ऊर्जा देने वाला भोज्य पदार्थ कार्बोहाइड्रेट है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सिक्सटी सेवन है दोस्तों, मनुष्य में क्रोमोसोम की संख्या है, तो तेईस जोड़े होते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर सिक्सटी एट है, वंशानुक्रम का नियम दिया गया, वंशानुक्रम का नियम दोस्तों मेंडल के द्वारा दिया गया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर उनहत्तर क्या पूछा है, संपूर्ण गर्भकालीन अवस्था लगभग कितने दिन की होती है? तो लगभग लगभग 280 दिन का होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। लगभग नहीं, ये पूरा होता है, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। 270 कभी कभी देता है, 270 से 80, ठीक है, तो याद रखिएगा 280 दिन। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सत्तर क्या पूछा है आपका, किस विकास की गति गर्भकालीन अवस्था में तीव्र होती है? बताइए। जब दोस्तों गर्भ का गर्भ में जो बच्चे होते हैं, ठीक है, उस समय उनकी सबसे तेज़ी से विकास किस चीज़ का होता है? तो शरीर का विकास होता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका सत्तर का। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर इकहत्तर है, गर्भावस्था में शरीर भार तेजी से किस अवधि में बढ़ता है? तो तीसरे माह के बाद से बढ़ना शुरू हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर सेवेंटी टू क्या है, अंडाणु परिपक्व होते हैं। तो अंडाणु दोस्तों अट्ठाईस दिनों में परिपक्व होते हैं, ठीक है। बहत्तर का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर तिहत्तर आपका क्या पूछा है भैया, नवजात अवस्था है। तो नवजात अवस्था कब होती है? असमायोजन होती है, ठीक है, जिसे एडजस्टमेंट बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न आपका है, जन्म के समय एक भारतीय बच्चे की औसत ऊंचाई कितनी होती है? तो एक जन्म के समय दोस्तों भारतीय बच्चों की औसत ऊंचाई पचास सेंटीमीटर होती है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सेवेंटी फाइव पूछा है, नवजात शिशु की नाड़ी की गति प्रति मिनट होती है। तो प्रति मिनट दोस्तों एक सौ बीस बार होती है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर छिहत्तर पूछा है आपका, सामान्य नवजात शिशु कितने घंटे की नींद लेता है? तो लगभग लगभग दोस्तों चौदह से अट्ठारह घंटे की नींद लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका बेस्ट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए बीस घंटे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते क्या है, प्रश्न नंबर सेवेंटी सेवन है, कोलेस्ट्रम क्या है? कोलेस्ट्रम दोस्तों प्रथम स्तन दूध होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सेवेंटी एट है, नवजात शिशु में कौन सी इंद्रियां सबसे कम विकसित होती हैं? तो नवजात शिशु में दोस्तों सबसे कम जो इंद्रियां होती हैं वह देखना, ठीक है, देखना बहुत कम विकसित होती हैं। सुनना, स्पर्श करना और सूंघना बच्चे बहुत जल्दी से, जो बच्चे की इंद्रियां होती हैं ये सभी बहुत तेज़ी से विकास करती हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सेवेंटी नाइन है आपका, तीन किलोग्राम वाले नवजात शिशु का भार लगभग दो गुना हो जाएगा। तो लगभग लगभग एक वर्ष में दो गुना हो जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर अस्सी पूछा है, चाय में पाया जाता है, तो चाय में कैफीन पाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे, इक्यासी नंबर प्रश्न का है, अल्फा टॉक्सिन पाए जाते हैं, ठीक है, alpha toxin is found in किस में पाया जाता है भैया? तो यह मूंगफली में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर बयासी क्या पूछा है, दो व्यक्तियों के लिए संतुलित आहार क्या होता है? अनिवार्यतः सामान्य होगा दोनों के लिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है, प्रश्न नंबर तिरासी पूछा है, कार्य के लिए आवश्यक है, तो कैलोरी आवश्यकता होती है दोस्तों काम करने के लिए, ठीक है, तिरासी का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। प्रश्न नंबर चौरासी देखेंगे क्या पूछा है, निम्न में से किसका संतुलित आहार पर प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों जो लिंग, आयु और थ-, शारीरिक थकान होती है, इन सभी का संतुलित आहार का प्रभाव पड़ता है शरीर पर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर पचासी क्या पूछा है, कुपोषण का उपचार है, तो कुपोषण का उपचार होता है दोस्तों संतुलित आहार, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर छियासी क्या पूछा है, आहार के रूप में आपूर्ति की जाने वाली खाद्य पदार्थों के कम सूची को कहते हैं, तो कम सूची को पोषक स्तर कहते हैं, ठीक है, छियासी का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सत्तासी क्या पूछा है, निम्न में से क्या आवश्यक है कि परिवार के प्रत्येक सदस्य को उचित मात्रा में पोषक प्राप्त हो? तो दोस्तों यह आहार योजना होता है, ठीक है, जिसे डाइट प्लानिंग बोलते हैं, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है। प्रश्न नंबर अठासी पूछा है दोस्तों, आहार योजना में क्या महत्वपूर्ण नहीं है? तो साप्ताहिक चार्ट जरूरी होता है, रोगी की सूची भी, गृह संरचना नहीं जरूरी है भैया, ठीक है, घर कैसा बना है आड़ा टेढ़ा इससे मतलब नहीं है आहार योजना से, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। चलिए प्रश्न नंबर 89 पूछा है, नवासी नंबर, आहार योजना को कौन सा कारक प्रभावित करता है? तो आहार योजना को भैया आयु प्रभावित करता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आप, आपका क्या पूछा है, ये देखिए लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट दोस्तों हर एग्जाम में पूछ रहा है, ठीक है। आर डी ए संक्षिप्त सार है, यानी आर डी ए का फुल फॉर्म होता है तो रिकमेंडेड डेली अलाउंसेस होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है, प्रश्न नंबर इक्यानवे पूछा है दोस्तों, मानव शरीर मुख्यतः ऊर्जा किस रूप में प्राप्त करता है? तो किस रूप में प्राप्त करता है भैया? तो कार्बोहाइड्रेट के रूप में प्राप्त करता है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। प्रश्न नंबर बानवे आपका पूछा है, दूध स्वाद में मीठा होने का कारण है, तो दूध स्वाद में मीठा होने का जो कारण होता है लैक्टोज होता है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है।
प्रश्न नंबर तिरानवे आपका पूछा है दोस्तों, विटामिन बी वन की कमी से विटामिन बी वन को सॉरी विटामिन बी वन की कमी को जाना जाता है, यानी विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है भैया? Beri beri, option number C correct है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, प्रश्न नंबर चौरानवे पूछा है, विटामिन का प्रकार नहीं है, तो एल क्या है, विटामिन का प्रकार नहीं है भैया, ठीक है। चौरानवे का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर पंचानवे आपका पूछा है दोस्तों, निम्न में से कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है? तो विटामिन के रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर छियानवे क्या पूछा है, नाइन्टी सिक्स, कौन सा विटामिन कोबालामिन के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों जो विटामिन बी बारह होता है, बी ट्वेल्व को कोबालामिन के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर संतानवे आपका पूछा, नाइन्टी सेवन, जल का रासायनिक सूत्र है, तो एच टू ओ जल का रासायनिक सूत्र होता है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर नाइन्टी एट क्या है, शरीर के ऊतकों के मरम्मत का कार्य होता है, तो प्रोटीन के द्वारा होता है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर नाइन्टी नाइन क्या पूछा भैया, प्रोटीन की आधारित इकाई है, यानी जो प्रोटीन है भैया इसकी आधारित इकाई क्या होती है? तो इसकी आधारित इकाई अमीनो अम्ल होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका नाइन्टी नाइन का। चलिए प्रश्न नंबर सौ आपसे पूछा है, कार्सिनोजन के कारण होता है, तो कार्सिनोजन के कारण दोस्तों कैंसर होता है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, इस क्लास को शेयर जरूर करेंगे, मुझे आपसे बहुत उम्मीद है, ठीक है। इस क्लास को जरूर शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप पर। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।